चार दिवस्य सित्र पीच श्री क्यालुटी महराज गंगत के विशाल गंगल का आसमा बनुआ पुरेभाल वर्ष में सबसे विशाल माने जाने पाले इस दंगल में बड़े नामी पहलवानों ने शिक्कत कर अपनी दाव पेश दिखाए कमेडी की तरफ से इनामों और दंगराशी की कभी कोई कभी नहीं रहती यही कारण है कि इस बार जहां पर डोई, गागरे, स्टील और पितल की मार्टियों की संख्या सैक्रों में थी वही दंगल का सबसे बड़ा अकरशक थी जहां हर साल दर्शकों की संख्या हजारों में होती है लेकिन इस बार पिछले रिकॉर्ड ही टूट गए लोगों में इस दंगल का इतना अकरशक होता है कि दंगल का शुभारम दुबहर दो बजे होता है जबकि लोग सुभा पाज बजे ही दुकारों की छटों पर अपनी जगा पर कपजा जमागर बैठ जाते हैं पूरा दिन तप्तित भूप भूप प्यास भी इन कुष्टियों प्रेमियों को विश्रित नहीं करते हैं और रात तक दंगल समापन तक वो बैठे रहते हैं कांगरा बैंक के चेर में राजी भारद्वा समारों में वुक्य अदिती रहे वहीं इन दौरा विधाई का रीता दिमान पूर सांसर चंत कुमार और नूरपुर जिला भाश्पा के महामर्ति रणबीर सिंग निका भी विशेश अदिती के रूट में वुपस्थित रहे बड़ा अच्छा लगा एक चोटे से गाउं में भारत वर्ष के लेहीं विश्व विख्याद पहलवान आकर यहां कुछ दिकरते है और मैं सादू बाद देना चाहता हूँ बाबा क्यालू जी महाराज की कमेटी का कि जो एक छोटे स्थान में इतना बड़ा इवेंट करती है मुझे पहली बार यहांने का अफसर प्राप्द हुआ और मुझे लगता है कि यह कमेटी जो है हिमाचल परदेश की जो संस्कृती है हिमाचल परदेश की जो पुरानी परंपराएं हैं उसको आगे बढ़ाने का काम कर रही है मैं अपनी और से अपनी पार्टी के और से इनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और मैं उमीद करता हूँ कि आदेन महाराज क्यालोजी महाराज के अशीरवाद से आने वाले समय में ये दंगल और भी अजट तकड़ी उंती करेगा यही मैं कहना चाहतू